हलो बच्चों तो आज हम लोग अपने इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं पोटेंसियल पोटेंसियल डियू टू एन एलेक्टिक डाइपोल एलेक्टिक डाइपोल एना एट एनी पॉइंट ठीक इसके पहले वाला जो वीडियो था उसमें भी हम लोग पोटेंसियल निकाले थे एलेक्टिक डाइपोल का लेकिन एक्सियल पॉइंट पे और एक्विटोरियल पॉइंट पे निकाले थे ठीक है इसमें हम लोग एक किसी भी पाटिकुलर जेनरल पॉइंट पे हम potential की value निकालेंगे ठीक और उसी से हम derive कर लेंगे कि axial पे क्या होगी और equatorial पे क्या होगी ठीक है तो पिछला topic भी इसमें cover हो जाएगा ठीक अब देखिए इसमें है क्या dipole चुकिए आप जानते हैं dipole दो equal और opposite charges का एक system होता है तो ये होगे आपका कोई कहीं point है कैसे assume कर ले रहे हैं यहाँ पे point P ठीक है यह आपका dipole का center आप जानते हैं सारी distances हमें center से ही measure करनी होती है तो हम assume कर रहे है कि जो dipole है इस से P distance पे इसके center से R distance पे एक point है P R distance पे एक point है P और इसी point P पे इसी point P पे हम लोग electric dipole electric potential की value निकालेंगे ठीक है तब देखिए दो charges है यहाँ पे minus Q और plus Q आप जानते हैं अगर कोई charge Q है और इसकी वैसे R distance पे electric potential निकालने हुई तो इसकी value होती है V is equal to Q upon 4 pi epsilon not R ठीक है positive है तो positive negative है तो negative तो same इसी तरीके से देखिए यह dipole है यह पूरी distance हम 2A assume कर ले रहे है ठीक पूरी distance आप 2A assume करेंगे तो यह भी A हो जाएगा यह भी A हो जाएगा ठीक है अब देखिए यहाँ से इस charge से यह distance में assume कर ले रहा हूँ R1 और यह distance में assume कर ले रहा हूँ R2 ठीक है तो चुकि हमने R1 और R2 एजियूम कर लिया है इसको तो ध्यान रहे positive charge की वज़े से जो electric potential होगी यानि इस वाले के वज़े से ठीक है वो होगी V is equal to plus Q upon 4 pi epsilon not R2 और minus Q वाले के वज़े से जो होगी V is equal to minus Q upon 4 pi epsilon not R1 ठीक है तो plus Q वाले के वज़े से होगी minus Q वाले के वज़े से यह होगी यह आपका R2 और यहाँ पर R1 Q और minus Q इसकी problem नहीं ठीक है हमें यह R1 और R2 निकालना पड़ेगा यहाँ पर इस derivation में बेटा बस यही एक चीज है ही आप R1 और R2 निकालना सीख लीजे यह derivation बहुत हीजी है ठीक है उसके लिए आपको कुछ चीजें देखनी पड़ेंगी तो देखिए वो क्या है ठीक है मैं आपको बताओं अगर यह दो लाइन है ध्यान से देखिएगा अगर यह दो लाइन है ठीक है ठीक यह आपको कोई लाइन R1 दी है यह कोई लाइन R दी है ठीक और और आप क्या करना चाहिए ठीक है आपने इस लाइन से इस पे एक perpendicular draw किये ठीक तो यहां से अगर हम इस पे perpendicular draw करते हैं यहां से ऐसे perpendicular draw करते हैं यह 90 डिगरी पे तो यह ध्यान रहे आपने यहां से इस पर perpendicular draw कर दिया इसके इन पॉइंट से तो जब perpendicular draw कर दिया तो यह जो part है ना यह part यह यह part भी आ रही होगा ठीक है जेमेटरिकल यह भी क्या होता है आ रही होता है ठीक तो यह इस तरीके से यह concept है इसका ठीक है फिर से देख लिए अगर अगर line यह है यह इस तरीके से line है ठीक और आप यहां से इस पर perpendicular draw कर रहा है इस तरीके से तो जब perpendicular draw कर देंगे तो जितनी यह होती है उतनी ही होती है ठीक है यह दोनो equal होती है ठीक है जेमेटरिकल यह तो अब यही concept हम यहां यूज़ करेंगे और दूसरा concept हम यूज़ करेंगे resolution का resolution में हमने क्या देखा था देखे अगर यह आपका एक triangle है अगर यह triangle है ठीक है और यह angle theta है यह angle theta है तो अगर यह side A है यह side अगर A है यह side अगर A है तो इस A के 2 component आएंगे एक तो vertical component आएगा A के horizontal component आएगा तो vertical component आएगा A sin theta तो यानि यह वाली side हो जाएगी A sin theta horizontal वाला component आएगा A cos theta यानि यह वाली side हो जाएगी A cos theta इसको भी आपको ध्यान देना फिर से देख लीजिए ठीक है अगर मान लेते हैं कि A जो है आपका यह theta है ठीक ऐसे देख लीजिए यह यहाँ पर यह आपका theta है और यह A है ठीक है तो इसके 2 component आएगे एक vertical वाला एक हरजेंटल वाला हरजेंटल वाला cos theta वाला होगा और vertical वाला sin theta होगा ठीक है तो इस तरीके से साइन थीटा और कॉस थीटा ये दो कमपोनेंट आ जाएंगे ठीक है इसके तो अब इनी दोनों की हल्प से इनी दोनों की हल्प से ये डेरिवेसन हम बहुत ही इजी वे में सॉल्व कर लेंगे ठीक चलिए देखिए इन सब को मैं रियस कर दे रहा हूँ तो अब हम लोग क्या करेंगे ठीक है अब हम लोग यहां पर इस लाइन को मैं थोड़ा सा बढ़ाता हूँ क्यों बढ़ाता हूँ क्यों कि यहां से जब परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे तो यहां कहीं आना चाहिए परपेंडिकुलर ठीक है तो दिखिए मैं इसको बढ़ा आँ तो मैं इसको बढ़ा के यहां पे लाया ठीक अब यहां से अगर हम परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे यह यहां पे आएगा ठीक है तो पता चलेगा कि यह जो आरवन होगा ना आरवन यह इतने के बरावर होगा इसको मान ले रहे हैं ओ आरवन जो आरवन यहारवन आपका ये पीएम के ही काल होगा और पीएम कि सेखे एकोल होगा दिखेंगे ऐम प्लस ओपी ओएम प्लस ओपी ठीक है Similarly ारडू आखेंगे जब यहां से परपंडिकूल करेंगे है ना यहां से perpendicular dot करेंगे तो इसको N assume कर ले रहे हैं ठीक यहनि यह जो R2 है ना R2 आपका P N के equal होगा यह जो R2 होगा यह P N के equal होगा ठीक है और P N कितना होगा यह देख लीजिए देखिए यह यहां से लेके यहां तक P N है और यहां तक हम जाने O P है तो अगर इस पूरे O P में से O से P O से P तक अगर O P में से हम O N माइनस कर दें O N माइनस कर दें ठीक है O P में से अगर हम O N माइनस कर दें ठीक तो ये जो हमारा हो जाएगा ये R 2 मिल लाएगा ठीक है तो ये इतना समझ में आगए कि R 2 क्या होगा R2 क्या होगा बेटा R2 PN के equal होगा और PN क्या होगा O P minus O N ठीक है ये पुरा O P इसमें से जब O N minus कर देंगा तो ये P N बचेगा ठीक ये O P minus O N similarly ये आपका R1 क्या होगा R1 देखिए ये पुरा R1 इसके बराबर होगा यानि देखिए O से P O P plus O M O P plus O M के बराबर ठीक है अब ये देखिए O P जो है आपका R ये O P है R तो O P दोनों जगए होगा R ठीक है अब यहाँ बचा O N और यहाँ बचा O M O N और O M में देखिए अब इसमें हम concept वो resolution वाला लगाएंगे जो मैंने आपको बताया देखिए इस angle को हम assume करेंगे थीटा इस angle को अगर आप थीटा assume करेंगे तो ये भी फिर हो जाएगा थीटा ठीक है ये 90 degree पे ही परपेंडिकुलर ड्रा की है हमने तो देखिए ध्यान से इस triangle को मैं बाहर निकालना हूँ इस triangle को इस triangle को ऐसे हम लोग लिए सकते है ये M ये M 90 degree पे ये वाले जो line है ये O YM हो गई ठीक है और इसको अगर A मानते है इसको A मानते है तो ये अपका A O हो जाएगा ठीक है ये A O ये जो right angle triangle था जो ऐसे बनावा था उसको मैंने ऐसे बना लिया A M ये side हो गई ये M O ये side हो गई ये A हो ठीक है अब देखिए O पे angle theta है और यहाँ पे है A ठीक है सौरी ये जो आपका A O है A O ये आपका A है ठीक अब अगर ये A है ठीक है अगर ये A है और यहाँ इससे theta angle बना रहा तो दो component होंगे इसके A के A sin theta ठीक है और यहाँ पे आएगा A cos theta यानि जो O M होगा O M O M होगा A cos theta ठीक है तो ये हो गया A cos theta similarly देखिए यहाँ पे जो O N है O N ये right angle triangle बाहर निकाल ले है इस तरीके से इस तरीके से ये 90 degree है ये यहाँ पे 90 degree है ये theta है और ये A ठीक तो ये चुकि A A जो है इससे theta angle बना रहा है इस side से तो इधर cos theta वाला component हैगा तो ये हो जाएगा A cos theta ठीक है तो यहाँ पे हो जाएगा A cos theta तो यहाँ प्लस में आया R plus A cos theta यहाँ R minus A cos theta यानि R2 की जो value हुई वो हुई R minus A cos theta और R1 की जो value हुई वो हुई R plus A cos theta ठीक है अब इनी दोनों को हम simplify करेंगे देखिए ठीक यह जो O N है यह हमारा आया A cos theta और यह भी जो O M है यह भी आया A cos theta A क्या था A side थी ठीक है अब देखिए R2 यहाँ से हमें मिला R2 यह जो R2 था R2 R2 O P के बराबर मिला यह इसको हम मानें तो R2 जो है ठीक है R2 की जो value मिली वो हमें क्या मिली R2 की value मिली R minus A cos theta R minus A cos theta ठीक है और R1 की जो value मिली वो मिली R plus A cos theta यह बड़ी बाली value ठीक है अब देखिए अब जो V होगा आपका न जो total potential होगा at point P पे point P पे जो potential होगा वो V negative charge की वज़े से plus V positive charge की वज़े से और यह आपका होगा देखिए Q upon 4 pi epsilon not तो दोनों में common होगा चुकि Q upon 4 pi epsilon not दोनों में common होगा इसलिए जो है इसको हम बाहर कर लेते हैं Q upon 4 pi epsilon not बाहर कर लेते हैं यह minus वाली की जो potential होगी निगेटी होगी ठीक है तो यह होगी minus 1 by R1 यह ठीक देखिए Q से इसको multiply करेंगे तो minus Q by 4 pi epsilon not R1 होगा ठीक है दोनों में यह रहेगा Q by 4 pi epsilon not इसलिए इसको बाहर कर लिए plus 1 upon R2 ठीक है अब देखिए यह हो जाएगा VP यानि potential at point P is equal to Q by 4 pi epsilon not है ना यह हो जाएगा आपका R1 R2 यानि दोनों का product और R2 इसे multiply होगा तो negative होगा R1 इसे multiply होगा तो positive होगा यानि यह हो जाएगा R1 minus R2 ठीक है अब देखिए R1 minus R2 की value क्या होगी यह R1 है यह minus R2 है R1 है आपका R plus A cos theta यह R1 ठीक है minus यह है R minus A cos theta ठीक है अब देखिए यह R1 और यह R2 जब इसमें से इसमें से जब इसको minus करेंगे तो इसके sign change करेंगे तो यह minus हो जाएगा यह plus हो जाएगा यह R से R कट जाएगा और यह आजाएगा A cos theta plus A cos theta यह जाएगा 2 A cos theta ठीक है Q यह bracket में आजाएगा 2 A cos theta upon 4 5 epsilon not है अब R1 into R2 की value क्या होगी देखिए A minus B A plus B यह जाएगा R square minus इसका square करेंगे तो A square cos square theta यह इसकी derivation है इसको ऐसे लिख लेंगे V P is equal to देखिए 2 A Q cos theta upon 4 5 epsilon not R square minus A square cos square theta ठीक है अब देखिए इस 2 A Q को हम अगर P लिखते हैं तो यह आपका P हो जाएगा P cos theta ठीक इसकी जगए अब next line में लिखिएगा मैं यह लिख दे रहा हूँ P cos theta तो यह electric potential की value हो जाएगी इस general point पे ठीक है यह electric potential की value होगी इस general point पे ठीक अब इसमें देखिए आप अगर आपको इसको axis पे निकालनी है at axis पे axial point पे अगर axial point पे आपको देखना है तो ध्यान दीजेगा axial point पे क्या होगा यह जो point P होगा यह यहाँ पे कहीं होगा ठीक है ना theta की value 0 तो cos 0 की value 1 होती है तो electric potential देखिए cos 0 की value जब 1 हो जाएगी तो 1 से P सो multiply करने इसको फरक नहीं पड़ेगा तो हो जाएगा P upon 4 pi asylum node R square minus A square और यही हमारी derivation थी axial point वाली ठीक है अब अगर यह dipole हमारा very short हो यह पी जो हो आपका बहुत ही जादे दूर हो इस dipole से ठीक है तो आप देखेंगे कि A को हम A square की value को हम neglect कर देंगे तो यह जाएगा P upon 4 pi epsilon node R square ठीक है same यह derivation यह result आया था पिछले वाले वीडियो में ठीक तो यह short dipole के लिए ठीक है अब अगर हम equatorial point के लिए देखें equatorial point के लिए अगर देखेंगे तो यह फिर point आपका सीधे ऐसे perpendicular right by sector पे होगा equatorial point पे फिर यह point होगा और equatorial के लिए जो theta की value है ना theta की value 90 हो जाएगी और cos 90 की value होती है बेटा 0 चुकि cos 90 की value 0 होती है इसलिए जब theta 90 put करेंगे तो cos 90 0 होता है तो 0 से मड़ी लाए हो कि यह सब ही 0 हो जाएगा और equatorial point पे आपकी जो potential की value आएगी वो 0 आजाएगी ठीक है तो यह है हमारी है ना value electric potential की at any particular point और इस से इस general point से ठीक है हमने axial point वाले की derivation को भी result को find out कर लिया और equatorial वाले के result को find out कर लिया ठीक तो इस तरीके से यह इस चीज़ का बस ध्यान रखना है दो चीज़ का पहला यह जो मैंने बताया आपको की perpendicular यह एक line यह है एक line यह है ठीक है अगर हम यहां से perpendicular draw करते हैं तो इसकी value इसकी value same होगी एक चीज़ तो यह थी दूसरी अगर यह आपका right angle triangle है है ना माल लेते हैं यहां 90 degree है और यह है आपका यह A है ठीक है यह theta है तो यह A है तो इससे theta angle बना रहा है तो इदर इसका component आएगा A cos theta ठीक है जिससे theta angle बना रहा है उधर component cos theta वाल आ जाएगा तो same उसी तरीके से देखिए यह A है और यह theta है तो यह जो A वाली side है A वाली side इससे theta angle बना रही है इस side से तो A वाली side का इदर कौन सा component है A cos theta similarly यह देखिए यह जो A है इससे theta angle बना रही है यह जो A है यह से theta angle बना रही है तो दर कौन सा component आज़ेगा इसका A cos theta तो इसी वज़े से R minus A cos theta हो जाता है और R plus A cos theta हो जाता है वो इसलिए क्योंकि क्योंकि यहाँ पे जो NP है NP NP वो OP से पूरे OP से A cos theta कम होता है तो इसलिए A cos theta यहाँ minus हो जाता है यहाँ A cos theta increase हो जाता ठीक है तो इसलिए A cos theta plus R हो जाता ठीक तो आई हो यह वीडियो आपको बहुत यच्छा लगा होगा ठीक है आप derivation को pause करके अपने मन से आप करते चले जाएंगे तो पूरा concept आपको clear हो जाएगा ठीक है और इसमें आपको बिल्कुल प्राब्लम नहीं होगी ठीक तो चलिए देखिए बेटा अब हम लोग पढ़ते हैं relation between relation between electric field and potential relation between electric field and potential relation ठीक है तो अब देखिए है क्या इसके लिए मैंजियूम क्या करते हैं बहुत छोटा सा part है है ना कोई सोचना अली बात नहीं है यह आपका plus Q है इसको यहां पे fix कर दिया गया है ठीक और यह आपका charge Q not ठीक है यह आपका charge Q not अब देखिए जान से अब हम क्या कर रहे हैं कि यहां पे यह जो charge Q not है ठीक है इसको हम इधर कहीं shift कर रहे हैं ठीक है यहां point A पे है ठीक है इसको हम इधर कहीं पे ले आ रहे हैं point B पे ला रहे हैं ठीक है और हम जियूम कर रहे हैं कि यह जो A से B तक का गैप है यह बहुत ही स्मॉल है DR displacement है ठीक है तो अब देखिए जान से इस पॉइंट पे इस पॉइंट पे जो force की value होगी वो होगी F force लगेगा displacement आपका इधर हुआ है है ना बहुत छोटा सा displacement है इसलिए जो work होगा हमारा वो भी infinitely small होगा और वो होगा DW is equal to the force इधर displacement इधर direction opposite है इसलिए होगा minus FDR ठीक है minus FDR यह आपका force और displacement हो जाएगा ठीक जो DW है DW ठीक है आप देखिए potential difference is equal to होता work done per unit test charge तो work done is equal to हो जाएगा potential into charge ठीक है अब ज़रा ध्यान से देखिए जो यह point A है ना work done is equal to कि होगा potential difference into test charge तो DW की जग हम लोग लिखेंगे है ना potential difference into charge तो charge तो हमारा क्यों नौड है चार्ज हमारा क्यों नौड है potential difference गया होगा देखिए यह point A यह point B दोनों point अलग अलग है हम बतायते हैं हर point का एक potential होता है ठीक है तो अगर specimen है तो potential का difference भी बहुत कम होगा तो इसको हमने डीवी मान लिया यह हो गया डीवी ठीक माइनस FF force है आपका force आप electrostatic force is equal to जानते है electric field into charge होता है ठीक है तो charge Q0 को लाए गया है तो यह होगा E into Q0 तो यहाँ पर हो जाएगा E into Q0 यह सब आखिर हम कर क्यों रहे हैं क्योंकि देखिए electric field में और electric potential में relation हमें find out करना ठीक है अब यह हमें क्यों करना पढ़ ला क्योंकि हम जानना electric potential का relation होता work से electric field का relation होता force से और यह दोनों मापस में interrelated होते हैं ठीक है work और force ठीक इस वजह से हमें सौंज में आया कि हम work का expression बनाते हैं ठीक है और उसी work expression से हमें potential और electric field का relation मिल लाएगा ठीक है तो अब देखिए into Q यह आपका DR वेक्टर ठीक अब देखिए द्यान से Q0 यह Q0 कट जाएगा Q0 कट जाएगा और यह हो जाएगा डीवी इस इक्वल टू डीवी इस इक्वल टू माइनस ए डी आर यानि electric field is equal to हो जाएगा माइनस डीवी बाई डी आर ठीक है यह है आपका यह जो डीवी बाई डी आर आपको दिखाई दे रहा है इसको हम लोग लोग बोलते है rate of change of rate of change of potential with respect to distance rate of change of potential with respect to distance ठीक है इस आर डी बाई डी आर गो ठीक है और इसी को हम लोग है ना कहता है potential gradient potential gradient ठीक है अब यहाँ देखिए सबका मतलब समझे यह जो e is equal to minus db by dr है है ना इसमें पहले आप समझे इस minus sign का क्या मतलब है देखिए एक चीज़ तो यहाँ आपको clear हो गई आपको कि जो electric field है वो vector quantity है यह आपका scalar quantity है यह जो minus sign है ठीक है यह minus sign आपको यह बताएगी कि देखे देखे potential difference जिदर change हो रहा है ठीक potential difference आपका change हो रहा है ठीक है और यह minus sign क्या बताएगी कि potential difference की value potential की minus sign आपके यह बताेगी कि electric field की जो direction है यह electric field की direction है ठीक है electric field की जो direction है वो उधर होगी देखे यह आपका VA यह जो charge हमार रहा था ठीक है यह VA V-A की potential कम होगी V-B-A की potential जादे होगी ठीक है तो यह lower potential to higher potential आ रहा ठीक बच-0.But minus sign लगी होगी यह तो electric field की जो direction होगी वो lower to higher now के higher to lower होगी ठीक है यानि electric field की direction उधर होगी जिधर potential की जो value होगी वो decrease हो रही होगी तो ये minus 9 से में पता चलता है कि इसकी value उधर होगी जिधर potential की value जो होगी आपकी वो decrease होगी ठीक है और एक चीज़ देखी अब ये तो होगया कि e is equal to minus dv by dr ठीक है अब इस expression से ना इसी expression से जो e is equal to minus dv by dr है इस expression से हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं vector form में इस तरीके से लिख सकते हैं electric field e vector is equal to minus dv vector upon dr ठीक है vector form में ठीक तो अब यहां से dv is equal to हो जाएगा electric field electric field dot dr ठीक है electric field dot dr ठीक अब इसका मतलब समझे इसका बहुत important role है ठीक है चुकि यह electric field dot dr vector है और इसको solve करने पर आप जानते हैं e dr cos theta आएगा e dr cos theta आएगा और cos theta यह जो हता है ना इसकी value 0 पे तो 1 होती है है ना but 90 degree पे 0 होती है 90 degree पे 0 होती है यानि अगर electric field की direction यह है electric field की direction यह है ठीक है और यह जो displacement है यह आपने ऐसे perpendicular किया है ठीक है electric field की direction यह और displacement आपने ऐसे perpendicular किया है तो जब perpendicular करेंगे तो theta 90 हो जाएगा और theta 90 होने के वैसे cos 90 की value 0 हो जाएगी तो उस case में potential difference जो होगा आपका वो 0 आएगा कोई potential का difference नहीं आएगा ठीक है आप देखिए दान से जैसे माल है यह electric field की direction है ठीक अब यह जो electric field की direction है इस electric field की direction में है ना जो point हमने लिया है वो यह लिया point A से point B ठीक है और यह electric field की direction है ठीक है theta angle पे ठीक अब यह जो ABS के दो component होंगे AB के भई यह जो AB है आपका displacement ही है point A से point B तक ठीक है तो यह जो displacement है यह DR इसके दो component होंगे A की आएगा vertical वाला vertical वाला vertical वाला क्या होगा AB sin theta और A की आएगा X वाला ठीक है horizontal वाला component यह होगा AB cos theta ठीक तो यह delta X और यह delta Y ठीक है तो देखिए यह जो delta Y है है ना इसको हम क्या लिखेंगे इसको हम लिखेंगे DV vector is equal to minus E DV delta Y vector plus E vector dot delta X vector ठीक है यानि electric field electric field तो आपकी E हो गई यह delta Y का displacement और delta X का displacement ठीक है क्योंकि यह जो DR vector है वो आपका A से B है तो इसके दो component होगा एक X वाला component और एक Y वाला component यह वाला Y वाला component होगा delta Y और यह X वाला component ठीक है इसमें एंगिल 90 degree होगा electric field और इसमें displacement में ठीक है 90 degree होने के वैसे cos 90 0 हो जाएगा तो यह component का यहां कोई रोल नहीं होगा तो जो potential difference आपका आएगा DV वो इन दोनों के वज़े से आएगा यानि electric field और delta X के वज़े से और यह हो जाएगा E delta X तो यहां पे हमारा हो जाएगा delta V is equal to E into delta X ठीक है तो इस तरीके से potential difference की value मिल लाएगी ठीक है अगर potential difference दिया होगा delta X हमें पता होगा तो E मिल लाएगा ठीक यानि कहने का मतलब समझे अगर आपकी electric field है ठीक है और कोई displacement यहां से यहां हुआ है A से B ठीक तो जब आप A से B में displacement होगा और electric field की direction यह है है ना तो जो relation आप लेंगे जो relation आप लेंगे वो बस यह वाला लेंगे horizontal वाला क्योंकि यह vertical वाले के around vertical वाले के along है ना जो E और displacement की value होगी वो 0 होगी तो सिर्फ आप यह वाला लेंगे जैसे माले यह 3.5 है यह और यह आपका यह 3.5 है इसको हमें assume कर ले रहे है इसको 4.6 assume कर ले रहे है ठीक है तो दिखिए y coordinate से आपको कोई मतलब नहीं है यह y coordinate में जो changing आई है 5 से 6 y से आपको कोई मतलब नहीं है x coordinate देखेंगे कि 3 से 4 हुआ है यह displacement कितने का है 1 का है ठीक है तो जो relation हो जाएगा electric field का और उसका हो जाएगा db is equal to 1 into electric field ठीक है तो इस तरीके से अगर electric field है यहां पे दियो हुई है uniform ठीक है तो हम इस relation से निकाल लेंगे potential की value ठीक है और अगर uniform नहीं है तो आप integrate कर देंगे ठीक है अगर uniform नहीं है तो हम इस तरीके से electric field is equal to यह जो db by dr है ठीक है तो db is equal to हो जाएगा electric field dot dr हम इसको integrate करके potential difference निकालेंगे यह v1 से v2 हो जाएगा और यह r1 से r2 ठीक है अब इसके बाद देखिए अब इसके बाद अगर potential difference दिया हुआ है एक region में है ना potential difference दिया हुआ है एक region में और उससे आपको electric field निकाले potential difference दिया हुआ है ठीक है और उससे electric field निकाल ली है तो अगर potential difference दिया हुआ है है ना तो electric field निकालने के लिए हम क्या करेंगे potential को differentiate करेंगे ठीक तो अब आप इसको differentiate करके निकालेंगे electric field की value तो इसमें देखते हैं क्या है कि यह जो V है ना V V space में दिया रहेगा तो जब आप electric field की value निकालेंगे तो electric field आप electric field का x component निकालेंगे तो इसके लिए हम partial derivative करते है delta v upon delta x है ना x के along तब आपको इसका x component मिल लाएगा फिर y के along करेंगे delta v upon delta y तो आपको y का component मिल लाएगा फिर z के along करेंगे delta v upon delta z फिर आपको z वाला component मिल लाएगा ठीक है तब जाके आपको electric field vector मिलेगा exi plus eyj plus ez के इस तरीके से electric field vector form में मिल लाएगी ठीक है अभी जो partial derivative है क्या हम लोग numerical solve करेंगे तो यो पूरा concept हमारा clear हो जाएगा ठीक है समझी लीजिए यहीं देख लीजिए जैसे माले यह 2x square plus 4z plus 6y है यह potential दिया हुआ ठीक है तो अब इसको electric field अगर निकाल ली है तो हम क्या करेंगे भाई पहले x component निकाल लेंगे तो x के respect में differentiate करेंगे तो dv upon dx ठीक है x के respect में जब differentiate करेंगे तो बस x variable होगा z और यह y constant हो जाएगा ठीक है तो चुकि constant का differentiation 0 होता है तो integration बस differentiation बस इसका होगा और यह जाएगा 4 x इन दोनों का differentiation 0 हो जाएगा ठीक है फिर हम क्या करेंगे फिर हम y के respect में differentiate करेंगे यह होता आ पार्सिल डेरिवेट्यू y के respect में करेंगे तो यह constant हो जाएगा और यह जड़ वाला constant हो जाएगा तो 6 y को differentiate करेंगे आप तो 6 आएगा फिर आप जड़ के respect में differentiate करेंगे जड़ के respect में differentiate करेंगे तो जड़ वाला का variable का यह दोनों constant हो जाएगा तो यह 4 हो जाएगा इस तरीके से x component y component z component मिल जाएगा हम यहाँ पे put कर देंगे ठीक है तो यह था relation हमारा relation between electric field और potential difference और वो relation यह आया electric field is equal to minus dv by dr जहाँ पे हमें इस minus sign से पता चलता है कि electric field की value उस direction में होगी है ना जह दर potential difference की value potential की value क्या और यह होगी decrease हो रहे होगी ठीक है तो इस तरीके से एक concept हमारा खतम हुआ सुक्रिया